Hello friends, welcome to Mother's Kitchen. आज मैं आप लोगों के लेकर आई हूँ मेरा फेवरेट Paneer Pineapple salad, जिसे हम ग्रिल करके बनाएंगे और ये बहुत ही healthy एंड यमी और इजी रेसिपी है। सो let's start. मैंने यहाँ टू टेबल स्पून Curd लिया है, मैं सिर्फ Curd ले रही हूँ। उसी के साथ मैंने यहाँ पे Green chutney ली है, लेमन जूस लिया है और उसी पे मैं यहाँ पर अब Herbs ऐड कर रही हूँ, origano एंड basil. आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा बेसन ले सकते हैं। मैंने यहाँ Cumin powder ऐड किया है, सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट लें। अब पहले हम एक बार इसे मिक्स कर लेंगे, जस्ट क्विक मिक्स। बिना बेसन के मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ Red chili powder और Chaat masala. अब हम इसे फिर से एक बार मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ही इजी marination है, इसे मैरिनेट करना बहुत ज़रूरी है। अब आप चाहे तो एक एक Paneer का क्यूब लेकर इसे इस तरीके से डीप करके भी बना सकते हैं, या फिर आप सारे Paneer को एक साथ डाल दें और जेंटली मिक्स कर लें इस तरीके से। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब मैं इसमें Paper ऐड कर रही हूँ। आप चाहे तो ग्रीन Capsicum ले लें और इसे टॉस कर लें इस तरीके से। और अब हम इसे थर्टी मिनट के लिए रेफ्रिजरेटर में रखेंगे। आप चाहे तो थोड़ा ज़्यादा भी रख सकते हैं, फोर्टी फाइव मिनट के लिए। आफ्टर थर्टी मिनट्स हमारा जो Paneer और Capsicum है वो मैरिनेट हो गए हैं। और अब मैं इसे इन्हें स्टिक में इस तरीके से लगा दूंगी, पहले Paneer फिर Paper, और इसी तरीके से हम सारी स्टिक्स रेडी कर लेंगे। मैं इसे एयर फ्रायर में कर रही हूँ। इसे हम 400 डिग्री फ़ारेनहाइट पर ग्रिल करेंगे और पाँच मिनट के लिए ही करेंगे। मैंने दो स्टिक्स और ऐड कर दी थी बाद में, तो हमारा देखो ग्रिल रेडी है। आपको मैं Paneer को पास से दिखाती हूँ कितनी नाइसली डन हुआ है। और मैं सिर्फ पहले Paneer ही दिखा रही हूँ आप लोगों को, ताकि आपको पता चले कि ग्रिल कितना नाइसली हम इजीली घर में कर सकते हैं। अगर आपके पास एयर फ्रायर नहीं है तो आप गैस पर भी कर सकते हैं। मैंने Pineapple को चॉप करके ले लिया है। अब हम Pineapple ग्रिल करेंगे, जिसके लिए मैंने स्टिक्स को ग्रीस किया है क्योंकि हम इसे रीयूज़ कर रहे हैं। तो हम ये Pineapple के टुकड़े भी इतने ही बड़े लें कि जिससे वो बहुत ज़्यादा जल्दी टूटे ना और अच्छे से ग्रिल हो जाए। अब हम इसे भी 400 डिग्री फ़ारेनहाइट पर ही ग्रिल करेंगे पाँच मिनट के लिए। अगर आपको थोड़ा सा क्रंची या क्रिस्पी खाना है तो आप इसे सात मिनट के लिए ग्रिल करें। आफ्टर फाइव मिनट आप देख सकते हैं कि हमारा Paneer ग्रिल हो गया है। अब हम इसे निकाल लेते हैं। ये जूसी भी होता है और इसका टेस्ट बड़ा अच्छा होता है ग्रिल होने के बाद। ट्राई करें एक बार। अब मैं इसमें ऐड करी Cucumber, Green onion और Cilantro, हरा धनिया, और हम इसे गार्निश कर लेंगे अच्छे से। आप चाहे तो Cucumber को भी ग्रिल कर सकते हैं। ब्लैक Paper मैंने ऐड किया है इसके ऊपर, और इसी के साथ मैं यहाँ थोड़ा सा Chaat masala और ऐड कर रही हूँ और Cumin powder. आप चाहे तो इसमें Herbs भी ऐड कर सकते हैं। ब्लैक सॉल्ट मैंने ऐड किया है थोड़ा सा, और मैंने वेगन Mayonnaise ऐड कर रही हूँ। तो हमारा healthy pineapple paneer salad ready है। Let's try it and let me know how is it. Please like, share and subscribe my channel. Stay tuned and मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.